Hello and welcome back to Alphabetz Academy online classes. Dear children, very good morning. Today we are going to start Hindi second for class second and the chapter is 10th. आज हम लोग दसवां पाठ स्टार्ट करेंगे और दसवें पाठ में क्या है, दसवां पाठ जो है वो क्रिया, जिसे इंग्लिश में हम लोग Verb बोलते हैं, ठीक है। तो क्रिया किसे कहते हैं या इंग्लिश में हम लोग इंग्लिश सेकंड में पढ़ेंगे, ग्रामर में Verb. तो आज हम लोग हिंदी में क्रिया की परिभाषा या क्रिया किसे कहते हैं वो पढ़ेंगे और किन शब्दों को हम क्रिया कहते हैं उसके बारे में जानेंगे। ओके, तो let us start Verb या क्रिया। शुरू करने के पहले, परिभाषा बताने के पहले आइए थोड़ा सा कुछ कविता दी हुई है, पहले उसको पढ़ लें, जिससे आपको और आसानी से क्रिया को समझने में मदद मिलेगी, ठीक है ना। पढ़ो और समझो। कौन सिखाता है चिड़ियों को चीची करना, कौन सिखाता है चिड़ियों को फुदक फुदक कर चलना फिरना, कौन सिखाता है चिड़ियों को फुर फुर उड़ना दाने चुगना, कौन सिखाता है चिड़ियों को तिनके लाकर घोंसला बनाना। अब इस आठ लाइन की जो कविता दी हुई है इसमें कुछ शब्द आपके रंगीन हैं, ये जैसे सिखाता है कि नहीं, कौन सिखाता, फिर करना, सिखाता करना, फिर ये चलना फिरना है कि नहीं, फिर है उड़ना। ये शब्द जो हैं जो रंगीन में दिए हुए हैं यहाँ पर, ठीक है ना। फिर यहाँ पर है चुगना, दिख रहे हैं ये सारे शब्द। इसी तरीके से लाकर है कि नहीं, बनाना। तो ये डिफरेंट वर्ड्स जो हैं, जो ये अलग-अलग शब्द हैं, ये रंगीन में दिए हुए हैं और ये क्या बताते हैं, इन शब्दों से हमें क्या पता चलता है, इन शब्दों से हमें पता चलता है किसी काम के करने या होने का, किसी काम के करने या होने का इन शब्दों से हमें पता चलता है या बोध होता है या ज्ञान मिल होता है। तो ये शब्द ऐसे हैं जिससे किसी काम के करने या होने का पता चल रहा है, है कि नहीं। तो आइए देखें आगे। बच्चों, आपने पढ़ा और जाना कि चिड़िया क्या-क्या काम करती है। अभी हमने बताया ना, चलना फिरना, उड़ना चुगना, लाना बनाना, ये आदि शब्द जो हैं वो काम बताने वाले शब्द हैं। ये सारे शब्द अभी हमने दिखाया था ना, ये सारे शब्द, ये शब्द कौन से शब्द हैं, ये शब्द जो हैं वो काम बताने वाले शब्द हैं। ये शब्द कैसे हैं? काम बताने वाले शब्द। ये हमने आपको दिखाए। ठीक, ये कैसे शब्द हैं जो अभी हमने लिखे ऊपर? ये काम बताने वाले शब्द हैं। तो यही काम बताने वाले शब्द जो हैं वो कैसे शब्द कहलाते हैं? वो वो कैसे शब्द कहलाते हैं? वो क्रिया के क्रिया शब्द कहलाते हैं। ठीक, तो काम बताने वाले शब्द ये अभी हम लोगों ने पढ़ा, वही शब्दों को, उन्हीं शब्दों को हम क्रिया शब्द कहते हैं। आओ देखें नीचे कुछ चित्रों में क्या-क्या काम हो रहा है। ठीक है ना, अब आइए कुछ और चित्र देखते हैं। रेहा सॉरी रोहा रोहन तरबूज खा रहा है। अब यहाँ क्या कर रहा है? खाना है। खाना है क्या है? काम है। कपड़े सुखा रही है। ये कपड़े को सुखाना क्या होगा? वो भी एक तरह का काम ही है। नानी स्वेटर बुन रही है, तो ये भी है, काम कर रही है। कौन सा काम कर रही है? स्वेटर बुनने का काम कर रही है। पिताजी फोन पर बात कर रहे हैं, तो ये भी क्या है? ये भी सारे शब्द जो हैं वो किसी न किसी काम को बता रहे हैं। और ये सारे शब्द जो किसी काम के करने या होने को बताते हैं, उन्हें ही हम क्या बोलते हैं? क्रिया शब्द कहते हैं या क्रिया कहते हैं। अब आइए और अच्छे से हम लोगों ने अब जान लिया, थोड़ा सा आप क्रिया की परिभाषा के बारे में जान लेते हैं, फिर आगे की बातें करते हैं। ठीक ठीक है। अब देखिए इसमें और भी कुछ फिगर्स दी हुई हैं, जैसे चांद चमक रहा है, फूल खिल रहा है, तो यहाँ चमक रहा है ये भी क्रिया होगा, है कि नहीं? फूल खिल रहा है वो भी क्रिया होगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से दिए गए चित्रों में कुछ न कुछ काम कर रहे हैं, जैसे खाना, सुखाना, बुनना, बोलना, चमकना और खेलना। सभी न सभी कुछ न कुछ काम करते हैं, कुछ काम करने, कुछ काम किए जाते हैं और कुछ काम अपने आप हो जाते हैं। ठीक है, तो कुछ काम किए जाते हैं जैसे कि दौड़ना है, खेलना है, पढ़ना है, तो वो करना पड़ता है, है ना। और जो काम, कुछ काम अपने आप हो जाते हैं, जैसे आदमी सो जाता है, उसके लिए तो सोना है। से बारिश हो रही है, बारिश हो रही है तो बारिश के लिए काम नहीं, बारिश अपने आप हो रही है। नदी बह रही है तो नदी अपने आप बह रही है कि नहीं। तो कुछ काम किए जाते हैं या और कुछ काम अपने आप हो जाते हैं या हो रहे हैं, ठीक है। कुछ कामों को किया जा रहा है या कुछ काम अपने आप हो जाते हैं। तो दो तरीके से, दो प्रकार की क्रियाएँ हो सकती हैं, ठीक है। और <clears throat> आगे क्लासेस में पढ़ेंगे, अभी हमको यहाँ पे दिख नहीं रहा है। तो क्रिया दो प्रकार से हो होती है, एक जिसके लिए काम किया जा रहा है और एक अपने आप हो रहा है, ठीक है। एक में कर्म होता है जिसको हम आगे क्लासेस में पढ़ेंगे, अभी मैं नाम नाम आपको सिर्फ बता दे रहा हूँ। सकर्मक क्रिया जिसमें कोई कर्म किया जाता है और अकर्मक क्रिया जो अपने आप हो रहा है, अकर्मक। तो दो प्रकार की क्रियाएं होती हैं, एक सकर्मक क्रिया और एक अकर्मक क्रिया। वो अभी यह नाम मेंशन नहीं है इस क्लास में, आप लोग नेक्स्ट क्लास में उसके बारे में बताया जाएगा, ठीक है। अभी आप ये समझिए कि क्रिया किसे कहते हैं और क्रिया के शब्द कौन-कौन से होते हैं, वो हमने बता दिया है। और क्रिया दो प्रकार से हो जाती है, एक अपने आप, वही जिसमें हमने कहा कि इसमें कोई काम नहीं किया जाता, अपने आप हो रहा है, और एक होता है किया जा रहा है, ठीक है। तो जिस शब्द से काम के करने या होने का पता चले उसे क्रिया कहते हैं। ये मेन क्रिया की डेफिनेशन है जो आपको याद करनी है। जिस शब्द से, जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का ज्ञान होता हो, या ज्ञान या बोध भी कहीं कहीं लिखा होता है, उसे क्रिया कहते हैं। अब यहाँ पे कुछ अन्य शब्द, क्रिया शब्द दिए हुए, इनको भी आप देखिए, पढ़िएगा, रीड कर लीजिएगा। उठना है, पीना है, बोलना है, सुखाना है। इसी प्रकार यहाँ पे कुछ और शब्द दिए हुए हैं, है ना। बैठना है, लिखना है, सुनना, नहाना, ये सारे शब्द जो हैं वो क्रिया के ही शब्द हैं, ठीक है ना। पकाना, पढ़ना, चलना, सोना। तो अब ये चलना में क्या होगा, इसके लिए काम करना पड़ेगा और ये अपने आप हो जाता है, जैसे कि बारिश का होना, तो उसको सकर्मक और अकर्मक क्रिया बोलते हैं, जो कि अब नेक्स्ट क्लास में पढ़ाया जाएगा। अभी सिर्फ परिभाषा और शब्दों के बारे में जानना था, ठीक है। ये आप इसको दोबारा से दोहरा के पढ़ सकते हैं, वही चीज़ की रिपीटिशन है, नथिंग न्यू इन it, कोई नया नहीं है। जो अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया उसी के बारे में है। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का पता चले उन्हें क्रिया कहते हैं। डेफिनेशन हो गई क्रिया की। क्रिया शब्द या क्रियाएं जो हैं, हंसना, रोना, खाना, पढ़ना, लिखना, ये सारी क्रियाएं हैं या क्रिया शब्द हैं। कुछ काम प्रकृति द्वारा किए जाते हैं, उसके लिए हम काम का अपने आप होना कहते हैं, जो आगे क्लासेस में और अच्छे से डिफाइन किया जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> दिस वाज अ चैप्टर, ठीक है। और अब आइए एक्सरसाइजेस पर, जो कि बहुत आसान है, कुछ मुश्किल नहीं है।
तीन प्रश्न हैं, ये ओरल प्रश्न है, आपको आंसर देने हैं। बताइएगा, मैं पूछता हूँ, बताइए, काम के बारे में बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? काम के बारे में बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? वेरी गुड, क्रिया कहलाते हैं, ठीक है ना। कोई दो क्रिया शब्द बताइए, बहुत सारे हैं, आप बता सकते हैं, हंसना, गाना, रोना, ये सारे क्या हैं? खेलना, सब क्रिया शब्द हैं। रमन सेब खाता है, वाक में काम बताने वाला शब्द कौन सा है? काम कौन सा शब्द बता रहा है या क्रिया शब्द कौन सा है? खाता है, ये खाता है ना, खाना, तो वो जो है वो क्रिया शब्द। तो ये ओरल क्वेश्चन था, आपको ओरल में पूछा जा सकता है या आप खुद से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब आइए टिक करना है, इसको आपको बुक में ही कर लेना है। <clears throat> अलग से एक्सरसाइजेस मैं नहीं भेजूंगा क्योंकि हमने इसी में डिस्कस कर दिया। आप इसको वीडियो को पॉज करके आप कॉपी में, क्लास का कॉपी में लिख लेंगे। This work is for the book only, tick वाला बुक में ही कर लेंगे, कॉपी में नहीं करने की ज़रूरत है। किसी काम के करने या होने का बताने वाले शब्द को क्या बोलते हैं भाई? अभी बताया, क्रिया, यहाँ पे टिक कर दीजिएगा, ठीक है। किसी, किसके शब्द किसके बिना वाक्य अधूरे होते हैं? किसके बिना वाक्य अधूरे होते हैं बताइए? क्रिया के बिना वाक्य अधूरे होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ टिक कर दीजिएगा। दिए गए शब्दों में से क्रिया शब्द है, मीठा क्रिया शब्द नहीं है, अच्छा क्रिया शब्द नहीं है, विशेषण है बताया था, अच्छा बुरा, पढ़ना, पढ़ना जो है क्रिया शब्द, यहाँ टिक कर दीजिएगा, ठीक है। दिए गए शब्दों में से क्रिया शब्द नहीं है, कौन सा क्रिया शब्द नहीं है? बच्चा जो है वो संज्ञा है, और ये सारे जो है वो, ये सब क्या है? क्रिया है, हंसना, खेलना, खाना, ठीक है। अब आइए फिल इन द ब्लैंक्स, इसको आप कॉपी में कर लेंगे, क्लास वर्क इसमें मैंने फिल कर दिया है, ठीक। आप इस वीडियो को यहीं पर पॉज कर दीजिएगा, अगर दिक्कत हो तो, और नहीं आपको समझ में आ गया तो आप खुद से भी फिल कर सकते हैं, मुश्किल नहीं है। देखिए, माँ मुझे कहानी सुनाओ, तो सुनाना जो है वो क्रिया शब्द है, इसको फिल करना है। कल मैंने ये गीत गाया, अभी अभी मुझे कांच का, मुझसे कांच का ग्लास टूट गया, बहुत देर हो गई मैं सोने जा रहा हूँ या जा रही हूँ, लिख सकते। देर तक टीवी देखने से मेरी आंखें लाल हो गईं। तो इस प्रकार से आप इसको क्लास वर्क कॉपी में कर लेंगे। और दो प्रश्न उत्तर हैं, इसको भी आप क्लास वर्क कॉपी में लिख लेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ देखिए, और ये तीसरा चौथा वाला था प्रश्न उत्तर है दो, क्रिया शब्द किसे कहते हैं, और इसके पहले आपका समान क्रिया वाले इसको चाहिएगा तो आप बुक में फिल कर लीजिएगा, कॉपी में कर लें तो बेटर है, इससे आपको प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको याद भी रहेगा। समान क्रिया वाले शब्द को का जोड़ा बनाना है, तो रोना, रुलाना, जागना, जगाना, इस प्रकार से आप इसको लिख लेंगे क्लास वर्क कॉपी में। और ये प्रश्न उत्तर तो लिखना ही है आपको, क्रिया किसे कहते हैं, यहाँ उत्तर लिखा हुआ है, प्रश्न चार है कि नहीं, और इन दोनों को लिख लीजिएगा। प्रश्न चार इस तरीके से यहाँ पे इसको पॉज कर देंगे, आराम से आप लिख सकते हैं। और दूसरा है क्या उगाना क्रिया शब्द है, हाँ हाँ उगाना क्रिया शब्द है, इस तरीके से आप लिख लेंगे, ठीक। और लास्ट वाला जो है वो बहुत आसान है, आप इसको क्या करना है, दिए गए चित्रों को क्रियाओं से मिलाना है। तो ये हमने मार्क नहीं किया, आप खुद मिला लीजिएगा, कोई मुश्किल है नहीं, ठीक है ना। घोड़ा, अब घोड़े से मिला दीजिएगा, बहुत आसान है, इस तरीके से लाइन मिला देंगे आप लोग। हिन हिनाता है, कौन हिनाता है, घोड़ा से मार्क कर दीजिए। भौंकता है, कौन भौंकता है, कुत्ता ना, तो यहाँ से मिला दीजिए। तो <clears throat> चिंगाड़ता है, कौन चिंगाड़ता है, हाथी, हाथी पे लगा दीजिए, ठीक है। मी में आता है, कौन मी में आता है, बकरी, तो यहाँ बकरी पे लगा दीजिएगा, इस प्रकार से। और रंभाती गाय रंभाती है, ठीक है, और ऊँट बुलाता है। तो इस प्रकार से आप मार्क कर दीजिएगा और क्लास वर्क कॉपी में नोट कर लेंगे। Hope all of you must have understood the chapter. Chapter अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई प्रॉब्लम हो तो आप कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you very much, God bless you.